हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारी आज की वीडियो में। आज का हमारा विषय बहुत ही छोटा सा और बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है, मुक्त रेखांकन। इससे पहले कि हम इसको शुरू करें, हमें इन दोनों शब्दों के अर्थ को समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम मुक्त की बात करें तो मुक्त का अर्थ होता है स्वतंत्र यानी कि फ्री होना, और रेखांकन आपके दो शब्दों का मेल है। पहला शब्द है आपका रेखा और दूसरा शब्द है आपका अंकन। तो इसका मतलब, रेखांकन का मतलब हुआ रेखाओं का अंकन करना। अंकन का मतलब रेखाएं खींचना होता है। रेखाएं आपको पता है कई प्रकार की होती है। सीधी रेखा यानी कि सरल रेखा होती है, वक्र यानी कि तिरछी रेखाएं होती हैं। तो इन्हीं के आधार पर मुक्त रेखांकन की परिभाषा है, यानी कि रेखाओं का अंकन करना और वो भी स्वतंत्र रूप से। आइए परिभाषा देखते हैं। मुक्त रेखांकन की परिभाषा देखिए। सबसे पहले ये कहता है कि सरल एवं वक्र रेखाओं का संयोजन। सरल एवं वक्र, सरल रेखा यानी कि सीधी रेखा। अगर हम पत्ते के चित्र को ध्यान से देखें तो इसमें बीच की लाइन आपको सरल रेखा की तरह से दिखाई देगी, यानी कि बिल्कुल सीधी रेखा, और इसके किनारे यानी कि ये आपको तिरछी लाइन यानी कि वक्र रेखा की तरह आपको दिखाई देगा। तो ये जितने भी चित्र दिखाई दिए हैं आपको, चाहे वो सेब का है, चाहे वो फूल का है, और इसके अलावा दूसरे चित्र हैं, इन सभी के अंदर या तो सरल रेखाएं हैं या वक्र रेखाएं। इन्हीं दोनों के मेल से किसी भी चित्र का निर्माण किया जाता है, यानी कि इन्हीं का संयोजन होता है कोई भी चित्र। और यही कार्य है, यानी कि चित्र बनाने का कार्य है, अगर स्वतंत्र रूप से किया जाए तो उसे कहेंगे मुक्त रेखांकन। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि रेखाओं का अंकन यदि मुक्त रूप से यानी कि स्वतंत्र रूप से किया जाए तो वो मुक्त रेखांकन कहलाएगा। इसके अंतर्गत पत्ते, फल, फूल, सब्जियां, वृक्ष और अन्य वस्तुएं, अन्य वस्तुओं का मतलब खेल का सामान वगैरह से होता है यहाँ पर, अगर इनके चित्र बनाए जाते हैं तो वो मुक्त रेखांकन के अंतर्गत आएंगे। जब भी आप मुक्त रेखांकन करते हैं तो जिस वस्तु का भी आप चित्र बनाते हैं तो उसके अंदर सबसे पहले आपको वस्तु की बनावट, आकृति और उसके रंग का ज्ञान होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर अलग-अलग वस्तुएं आपको दिखाई दे रही है और सभी अलग-अलग रंगों की आपको दिखाई देंगी, अलग-अलग बनावट की हैं। जैसे पत्ता आपका अंडाकार आकृति के अंदर बनाया जाता है, सेब यानी कि फल आपके, कुछ फल आपके अंडाकार आकृति में होंगे, कुछ आपके वृत्ताकार आकृति में होंगे। फुटबॉल आपकी वृत्ताकार यानी गोलाकार आकृति की है और फूल आपका वृत्ताकार आकृति में बनेगा। तो इन आकृतियों का ज्ञान होने के बाद आप किसी भी चित्र को आसानी से बना सकते हो।
जब भी आप मुक्त रेखांकन करते हो तो हमेशा एक बात को ध्यान रखना कि मुक्त रेखांकन के अंतर्गत ज्यामितीय उपकरणों का प्रयोग कभी भी नहीं करना चाहिए। इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर वस्तु चित्रण के विषय में हमने बात की थी। अगर आपको ध्यान है, क्या ज्यामितीय उपकरणों का वस्तु चित्रण के अंतर्गत प्रयोग किया जाता है, यानी कि वस्तु चित्रण में ज्यामितीय उपकरणों का प्रयोग किया जाता है या नहीं? अगर आपको इस बात का ध्यान है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसके अलावा अगर आप मुक्त रेखांकन और वस्तु चित्रण इन दोनों विषयों को अच्छे से समझ चुके हैं, आपने दोनों विषयों की वीडियो अच्छे से देखी है, तो आपको क्या समझ में आया, इन दोनों के अंदर क्या अंतर होता है, ये भी आप ज़रूर बताइए। आइए अब हम पशु पक्षियों के बारे में बात करते हैं। सामान्यतः पशु पक्षियों के शरीर में वृत्ताकार यानी कि गोल, अंडाकार और आयताकार, इन्हीं आकृतियों से इनके शरीर बनाए जाते हैं। उदाहरण के लिए हमने यहाँ पर एक पैरट का चित्र लिया है। अगर हम इस पैरट के चित्र को देखें, तोते के चित्र को देखें, तो इसके सिर के अंदर हमें एक गोल आकृति नजर आएगी और धड़ के अंदर हमें एक अंडाकार आकृति नजर आएगी। जब हम इनके शरीर के अंदर इन आकृतियों को ढूंढने की कोशिश करते हैं और हमें अगर इनके शरीर के अंदर कोई आकृति मिल जाती है तो उन आकृतियों के द्वारा हम किसी भी चित्र को बड़ी आसानी से बना सकते हैं। इसके बाद अगर हम पशु का चित्र देखने की कोशिश करें तो यहाँ पर हमने एक एलिफेंट यानी कि हाथी का चित्र लिया है। इसके चित्र को भी अगर हम देखते हैं तो इसका चेहरा आपको एक गोलाकार आकृति का नजर आएगा, यानी कि वृत्ताकार आकृति में नजर आएगा, और धड़ इसका आपको आयताकार आकृति में नजर आएगा, या फिर आप अंडाकार आकृति के द्वारा भी इसका धड़ बना सकते हो। तो इन दोनों आकृतियों से आप हाथी का चित्र आसानी से बना सकते हो। पक्षियों के शरीर के मुख्य तीन भाग होते हैं, आप आसानी से समझ जाओगे इस चीज़ को। एक सिर होता है, चित्र में दिखाई दिया आपको, एक धड़ होता है और तीसरा इसका पूंछ होता है। तो एग्जाम में प्रश्न पूछ सकते हैं कि पक्षियों के शरीर के कितने भाग होते हैं? तीन होते हैं, सिर, धड़ और पूंछ। जब भी आप किसी पशु पक्षी का चित्र बनाएं तो हमेशा ध्यान रखें कि वो पशु उठते बैठते वक्त या फिर चलते फिरते वक्त उसके शरीर के अंगों की बनावट कैसी होती है। अगर आप उस बनावट को समझ जाओगे तो चित्र को आसानी से बना सकते हो। इसके अलावा कुछ पशु पक्षियों के चेहरे में समानता होती है, उस समानता को भी ध्यान में रखते हुए आपको चित्रों का निर्माण करना है। जब आप पशु पक्षियों के चित्र आपको बनाने आ जाएंगे तो इन पशु पक्षियों के चित्र को आप डिज़ाइन में या फिर समृद्ध चित्रण में अच्छे ढंग से प्रयोग कर सकते हो।
हमारा आज का विषय कंप्लीट हो चुका है और इस विषय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आपके लिए ज़रूरी हैं। उम्मीद करता हूँ ये प्रश्न आप ज़रूर करेंगे। अगर आप इन प्रश्नों में कहीं कोई दिक्कत आती है आपको तो वीडियो को एक बार फिर ध्यान से देखना। इस वीडियो के अंदर ही इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको मिलेगा। चित्रकला कैसी रेखाओं का संयोजन है? मुक्त रेखांकन किसे कहते हैं? मुक्त रेखांकन के अंतर्गत किन के चित्र बनाए जाते हैं? मुक्त रेखांकन से पहले वस्तु से संबंधित कौन सी महत्वपूर्ण बातों का ज्ञान होना चाहिए? क्या मुक्त रेखांकन में ज्यामितीय उपकरणों का प्रयोग किया जाता है? पशु पक्षियों के चित्र सामान्यतः कैसी आकृतियों में बनाए जाते हैं? पक्षियों के शरीर के कितने भाग होते हैं और पशु पक्षियों के चित्र बनाते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? वीडियो के आरंभ में जो दो प्रश्न हमने आपसे पूछे थे, उम्मीद करूंगा कि कमेंट बॉक्स में उनके उत्तर जरूर देंगे। सबसे पहला, क्या वस्तु चित्रण के अंतर्गत ज्यामितीय उपकरणों का प्रयोग करना चाहिए? और दूसरा, मुक्त रेखांकन और वस्तु चित्रण में क्या अंतर होता है? तो आज के लिए इतना ही, आगे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।